नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के युवाओं को नए साल में एक लाख से अधिक सरकारी नौकरी। झारखंड के युवाओं को नए वर्ष 2023 से नौकरियों की उम्मीद है। रोजगार की आस में बैठे युवाओं के लिए यह वर्ष नियुक्तियों का वर्ष हो सकता है। बता दें, एक लाख से अधिक पदों पर इस वर्ष नियुक्तियाँ हो सकती है। फिलहाल हाई कोर्ट के आदेश के बाद नियुक्ति प्रक्रिया स्थगित है। सरकार जल्द ही नई नीति के साथ नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की बात कह रही है। कई लंबित प्रतियोगी परीक्षाओं को नए सिरे से सरकार लेने पर विचार कर रही है। जेएसएससी परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 को झारखंड हाईकोर्ट द्वारा रद्द किए जाने के बाद इसके तहत चल रही सभी नियुक्ति प्रक्रिया फिलहाल स्थगित कर दी गई है। हालाँकि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने युवाओं को आश्वासन दिया है कि सरकार उनके हित में फैसला लेगी। जिन नियुक्ति प्रक्रिया को फिलहाल स्थगित कर दिया गया है उन पर भी जल्द निर्णय लिया जाएगा। ऐसे में वर्ष 2023 की प्रथम तिमाही राज्य के युवाओं के लिए काफ़ी अहम है। उनमें स्थगित नियुक्ति प्रक्रिया फिर शुरू हो सकती है। राज्य में आगे की नियुक्ति प्रक्रिया कैसे पूरी होगी, इसको लेकर भी सरकार का नीति जनवरी 2023 में स्पष्ट हो जाने की संभावना है। झारखंड में 5 जनवरी 2023 तक आंशिक तौर पर आसमान में बादल छाए रहेंगे। इस दौरान सुबह में कोहरे या धुंध का भी लोगों को सामना करना पड़ेगा। हालाँकि दिन में मौसम शुष्क रहेगा। मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने कहा है कि आने वाले दिनों में तापमान में दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक की गिरावट दर्ज की जाएगी। हालाँकि इससे पहले अगले तीन से चार दिन तक तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि दर्ज की जाएगी। राजधानी रांची में पाँच जनवरी तक अधिकतम तापमान तेईस से चौबीस डिग्री और न्यूनतम ग्यारह से तेरह डिग्री रहने का अनुमान है। बता दें, एक जनवरी को रांची के अधिकतम तापमान चार पॉइंट एक डिग्री सेल्सियस की गिरावट दर्ज की गई, जबकि न्यूनतम तापमान में एक पॉइंट पाँच फीसदी की वृद्धि दर्ज की गई है। देवघर बाबा मंदिर में डेढ़ लाख श्रद्धालुओं ने किया जलार्पण। देवघर पहुँचे पर्यटकों समेत स्थानीय लोगों ने बाबा मंदिर की पूजा अर्चना कर नए साल की शुरुआत की है। नौ वर्ष के पहले दिन बाबा मंदिर में जलार्पण करने आए भक्तों की काफ़ी भीड़ देखी गई। सामान्य कतार करीब तीन किलोमीटर दूर बीएड कॉलेज तक पहुँच गई। आम से लेकर खास लोगों ने कतार में लगकर पूजा की। बता दें, शीघ्र दर्शनम कूपन से लेकर जलार्पण करने आए भक्तों की कतार लंबी नहीं हो, इसके लिए मंदिर प्रशासन ने स्लॉट के अनुसार कूपन जारी किया। इस दौरान मंदिर का पट रात सवा आठ बजे बंद हुआ था तथा पट बंद होने तक कुल एक लाख चौवन हजार आठ सौ आठ लोगों ने जलार्पण किया। बाबा मंदिर में जलार्पण करने आए भक्तों की कतार शनिवार रात करीब पौने बारह बजे से ही लगना शुरू हो गई थी।
समेद शिखर जी को पर्यटन स्थल घोषित करने का विरोध जारी। जैन समाज के तीर्थ स्थल श्री समेद शिखर जी को पर्यटन स्थल घोषित करने के खिलाफ जैन समुदाय आंदोलित है। रविवार को दिल्ली के इंडिया गेट के समक्ष जैन समुदाय के लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया। इधर जैन समाज का एआईएमआईएम के सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने भी समर्थन किया है और झारखंड सरकार से फैसला वापस लेने की मांग की है। झारखंड सरकार और केंद्र सरकार द्वारा जैन समाज के सर्वाधिक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल समेत शिखर जी को पर्यटन स्थल घोषित किए जाने से जैन समाज नाराज है। इसे लेकर देश के विभिन्न शहरों में प्रदर्शन हो रहा है। बता दें, सांसद असदुद्दीन ओवैसी ने जैन समाज का समर्थन किया है और झारखंड सरकार से फैसला वापस लेने की मांग की है। वंदे भारत ट्रेन से पाँच घंटे में तय होगी रांची से हावड़ा की दूरी। झारखंड की राजधानी रांची से पश्चिम बंगाल के हावड़ा की दूरी अब पाँच घंटे से भी कम समय में तय हो जाएगी। वर्ष 2023 में रांची से हावड़ा के बीच वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत हो सकती है। बता दें, रांची और हावड़ा के बीच की दूरी चार सौ उन्नीस किलोमीटर है। अभी इस दूरी को तय करने में आठ घंटे से ज़्यादा समय लगता है। वंदे भारत ट्रेन इस दूरी को चार घंटे पचपन मिनट में तय कर लेगी। बता दें कि रांची से हावड़ा के बीच नई ट्रेन चलाने की तैयारी चल रही है। सब कुछ योजना के अनुसार चला तो रांची हावड़ा के बीच इसी वर्ष 2023 में वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन 18 चलने लगेगी। गोड्डा के नवोदय विद्यालय में नौवीं के छात्र अमन की मौत। झारखंड के गोड्डा जिले के महगामा नवोदय विद्यालय में 31 जनवरी की रात नए साल का जश्न गम में बदल गया, जब नौवीं के एक छात्र अमन कुमार 15 वर्षीय की स्कूल में संदेहास्पद मौत हो गई। छात्र अमन कुमार पोडेहाट थाना क्षेत्र के आषाढ़ी माधुरी गांव का रहने वाला था। बताया जा रहा है कि वह दोस्तों के साथ हॉल में टीवी देख रहा था। इसी क्रम में वह बाथरूम गया। इसी क्रम में वह गिर गया। इलाज के लिए ले जाने के दौरान रास्ते में ही उसकी मौत हो गई। पुलिस मामले की जांच कर रही है। मेडिकल की पढ़ाई का केंद्र बनेगा लोहरदगा। लोहरदगा जिला जल्द ही मेडिकल की पढ़ाई का केंद्र बनेगा। यहाँ पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना से यहाँ के युवाओं को मेडिकल की पढ़ाई में सुविधा मिल पाएगी। लोहरदगा में उच्च शिक्षा का स्वरूप बदलेगा। नए साल में मेडिकल कॉलेज और अस्पताल निर्माण की उम्मीदों को उड़ान मिल गई है। इसके लिए मेडिकल कॉलेज की स्थापना से संबंधित योजना की गति मिल पाई है। मेडिकल की पढ़ाई शुरू होने से लातेहार गुमला जिले के युवाओं को काफ़ी फायदा मिल पाएगा। इसके अलावा रांची जिले के सीमावर्ती क्षेत्र के युवाओं को भी फायदा होगा। बता दें, नए साल में दोनों ही महत्वपूर्ण योजनाओं पर तेजी से काम होने की उम्मीद है। दोनों महत्वपूर्ण योजनाओं से स्वास्थ्य समाज की परिकल्पना पूरी हो पाएगी। नए साल का जश्न मनाने हुंडरू वाटरफॉल आए दो पर्यटक लापता। नए साल का जश्न मनाने हुंडरू वाटरफॉल पर अपने स्वजनों के साथ पिकनिक मनाने आए दो पर्यटक लापता हो गए हैं। इसमें एक पश्चिम बंगाल के हावड़ा जिले का और दूसरा बोकारो के कसमार का है।
बता दें, एक साथ दो पर्यटकों के लापता होने से यहां पर भय का माहौल बना हुआ है। लापता होने की सूचना सिकंदरी थाना पुलिस को दे दी गई। जानकारी के मुताबिक अपने स्वजनों और साथियों के साथ हुंडरू फॉल पिकनिक मनाने आए पश्चिम बंगाल के हावड़ा के रहने वाले पर्यटक रतन गाछी लापता हो गए। वहीं पिकनिक मनाने के बाद सभी लोग बस से लौटने की तैयारी कर रहे थे। इसी दौरान रतन बस में मौजूद नहीं थे। इसके बाद सिकंदरी थाना के पुलिस थाना प्रभारी सत्यप्रकाश रवि और झारखंड पर्यटन सुरक्षा समिति के संरक्षक बालेश्वर बेंदिया के नेतृत्व में फॉल में तैनात पर्यटन कर्मी व स्वजन उनकी खोजबीन शुरू कर दी है। छह सालों के बाद आईजी जोन बना पलामू, आईपीएस राजकुमार ने ग्रहण किया पदभार। आईपीएस अधिकारी राजकुमार लकड़ा ने पहली जनवरी को पलामू आईजी के पद पर योगदान दिया है। बता दें, आईपीएस राजकुमार लकड़ा 2005 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। इससे पहले वे पलामू डीआईजी के पद पर तैनात थे। राज्य सरकार ने उन्हें प्रमोशन देते हुए पलामू आईजी के पद पर तैनात किया है। आईपीएस राजकुमार लकड़ा मूल रूप से रांची के इलाके के रहने वाले हैं और झारखंड के कई इलाकों में एसपी के पद पर भी तैनात रहे हैं। Rajkumar Lakra Palamu DIG, Dumka DIG, ACB DIG, city SP Ranchi, SP Lohardaga समेत कई इलाकों में तैनात रहे हैं। झारखंड में गुरुचरण नायक पर नक्सली हमला मामले में एनआईए ने चौदह के खिलाफ दाखिल की चार्जशीट। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम में पिछले साल चार जनवरी को पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर नक्सली हमला एवं दो पुलिसकर्मियों की हत्या मामले में एनआईए ने चौदह आरोपियों के खिलाफ सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल की है। रांची में एनआईए की विशेष अदालत में एनआईए ने चार्जशीट दाखिल की। बता दें, पश्चिमी सिंहभूम में पूर्व विधायक पर नक्सली हमले के दौरान दो पुलिसकर्मियों की हत्या मामले में पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस को गोइलकेरा थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। इसके बाद इस मामले में हैंडओवर करने के बाद एनआईए ने 30 जून 2021 को फिर प्राथमिकी दर्ज कराई। इस मामले में एनआईए की ओर से चौदह आरोपियों के खिलाफ रांची के एनआईए की विशेष अदालत में सप्लीमेंट्री चार्जशीट दाखिल की गई है। आदिवासी बचाओ महारैली 26 फरवरी को रांची। कुर्मी कुर्मी को आदिवासी बनाने की कवायद के खिलाफ राज्य के विभिन्न आदिवासी संगठनों के प्रतिनिधियों की बैठक करमटोली स्थित धुमकुड़िया सभागार में हुई। इसमें निर्णय लिया गया है कि इस षड्यंत्र के खिलाफ 26 फरवरी को रांची में आदिवासी बचाओ महारैली आयोजित की जाएगी। इस मुद्दे पर आदिवासी संगठनों का संयुक्त प्रतिनिधिमंडल राष्ट्रपति व भारत सरकार से मिलेगा। बैठक में कहा गया है कि झारखंड, उड़ीसा व पश्चिम बंगाल में विभिन्न जगहों पर सांकेतिक विरोध के रूप में पुतला दहन किया जाएगा। इसके तहत केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी, झारखंड के मंत्री आलमगीर आलम, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक का पुतला दहन होगा।
गंगा नदी में हुए जहाज हादसा मामले में ड्राइवर का सुराग नहीं। साहेबगंज मनिहारी गंगा पुल निर्माण कार्य में लगी डीबीएल कंपनी से साइट घाट से स्टोन लोडेड हाईवा को जहाज पर लोड कर मनिहारी ले जाने के दौरान हुए हादसे के तीसरे दिन रविवार को भी कोलकाता से आई चार गोताखोरों की टीम व डीबीएल कंपनी क्रेन की रेस्क्यू टीम ने गंगा नदी में रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया। सुबह नौ बजे से गोताखोरों ने रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया। दोपहर साढ़े ग्यारह बजे रेस्क्यू टीम ने सफलतापूर्वक गंगा में गिरे हाईवा को दो क्रेन की मदद से बाहर निकाला। दूसरी बार दोपहर तीन बजे गोताखोरों ने गंगा के तल में जाकर डूबे दूसरे हाईवा की सीलिंग को बांधा, पर क्रेन की सीलिंग ऊपर करने पर हाईवा का दोनों पहिया ही टूट कर बाहर आया। डीबीएल कंपनी के मैनेजर भानु प्रताप सिंह ने बताया कि लापता ड्राइवर सैफुद्दीन का आज भी पता नहीं चल सका है। सोमवार को फिर रेस्क्यू ऑपरेशन चलेगा। लातेहार में जंगली जानवर के हमले में एक की मौत। लातेहार जिले के बरवाडीह थाना क्षेत्र की छेछा पंचायत के पठान टोला में रविवार की अहले सुबह मुश्ताक खान साठ वर्षीय पर जंगली जानवर ने हमला कर दिया। इस हमले में मुश्ताक खान की मौके पर ही मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही विधायक रामचंद्र सिंह मौके पर पहुंचे। उन्होंने वन अधिकारियों से दूरभाष पर बात की। डीएफओ आशीष कुमार ने चार लाख रुपए व मृतक के आश्रित को सरकारी नौकरी की बात कही। जानकारी के अनुसार पठान टोला निवासी मुश्ताक खान रविवार की सुबह करीब पाँच बजे अपने घर से बाहर शौचालय करने निकला। इसी बीच जंगली जानवर ने उस पर हमला कर दिया। खरसावां गोलीकांड। खरसावां गोलीकांड के शहीदों की वेदी पर संकल्प लेने की जरूरत है कि आदिवासी समाज पीछे न छूटे। आदिवासी समाज के लिए केंद्र सरकार जनजातीय गौरव दिवस मनाती है। ये बातें केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने रविवार को खरसावां शहीद दिवस पर शहीद वेदी पर श्रद्धांजलि देने के बाद कही। खरसावां गोलीकांड में शहीद हुए लोगों को श्रद्धांजलि देने केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा शहीद स्थल पर पहुंचे थे। बता दें, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि बलिदान देख दुख तो होता है, लेकिन आज शहीदों के प्रति जो सच्ची श्रद्धांजलि देने जनसैलाब उमड़ता है, उसे देख तसल्ली मिलती है। जनजातीय युवतियां उद्यमी बन समाज को करेगी सशक्त। अब भारत के गांवों में रहने वाली जनजातीय युवतियां भी उद्यमी बनेगी। प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद स्वयं का रोजगार शुरू करने के साथ ही समाज के अन्य लोगों को भी रोजगार देगी। भारत सरकार की संसदीय संकुल विकास परियोजना के तहत महिलाओं को कौशल विकास का काम किया जा रहा है। कौशल विकास मंत्रालय, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम और गैर सरकारी संस्था विकास भारती संयुक्त रूप से इस परिकल्पना को साकार करने में जुटी है। बता दें, पायलट प्रोजेक्ट के तहत विकास भारती अभी 200 जनजातीय युवतियों को प्रशिक्षण देने का काम कर रही है। युवतियों को सिलाई, कढ़ाई, वन औषधियाँ का संरक्षण, कंप्यूटर, फूड प्रोसेसिंग, इलेक्ट्रॉनिक सामान बनाने आदि का प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
एक लाख युवतियों को जोड़ने की योजना। केंद्र की इस योजना के तहत झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, उड़ीसा, बंगाल सहित जनजातीय बहुल राज्यों से एक लाख से अधिक जनजातीय लड़कियों को उद्यमी बनाने के लिए प्रशिक्षण देने की तैयारी है। बता दें, साठ दिनों के इस निःशुल्क आवासीय प्रशिक्षण व्यवस्था के दौरान बैंकों से ऋण दिलाने व बाजार की व्यवस्था कराने की भी जानकारी दी जाती है। प्रशिक्षण के बाद संबंधित क्षेत्र से संसदों को भी देखना है कि स्वरोजगार प्रारंभ करने में कोई परेशानी तो नहीं हो रही है। इधर प्रशिक्षण ले रही युवतियां अपने भविष्य को लेकर काफ़ी उत्साहित हैं। गुमला भरनों की मुक्ति कुमारी प्रशिक्षण प्राप्त कर अपना ट्रेनिंग केंद्र खोल गांव की लड़कियों को सिलाई कढ़ाई का प्रशिक्षण देकर स्वरोजगार को बढ़ावा देना चाहती है। धनबाद के सिपाही की पत्नी से छेड़छाड़। पुलिस हम सब की सुरक्षा के लिए है, लेकिन जब खुद पुलिस के परिवार वाले ही अपराधियों का शिकार हो जाए तो मन में एक सवाल उठता है कि जब खुद पुलिस का परिवार ही सुरक्षित नहीं तो हम किस खेत की मूली हैं। बता दें, सराय ठेला नूतन डीह में रविवार की शाम एक सिपाही की पत्नी के साथ वहीं के तीन युवकों ने छेड़खानी की है। पीड़िता जब छेड़खानी का विरोध किया और पति को वहां बुलाया तो नशे में धुत युवकों ने महिला के सिपाही पति के साथ मारपीट शुरू कर दी। घटना के बाद पीड़ित महिला ने तीन युवकों के खिलाफ छेड़खानी का आरोप लगाते हुए सराय ठेला थाना में शिकायत दर्ज कराई है। बोकारो के बेरमो से तीन नक्सली गिरफ्तार। बेरमो के नक्सल प्रभावित क्षेत्र पेक नारायणपुर थाना की पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने गुप्त सूचना पर छापेमारी अभियान चलाकर तीन नक्सलियों को अलग अलग जगहों से गिरफ्तार कर शनिवार को देर शाम कड़ी सुरक्षा के बीच तेनुघाट जेल भेज दिया। बता दें, पुलिस तीनों को पिछले दस सालों से पकड़ने का प्रयास कर रही थी। थाना प्रभारी ने बताया है कि फुटानी को उसके घर से करीब 500 मीटर दूर स्थित एक मंदिर के पास से गिरफ्तार किया गया। वहीं बाबूराम मरांडी व डोलाराम को उसके घर से बाहर से गिरफ्तार किया गया है। बताया गया है कि गिरफ्तार तीनों नक्सली के खिलाफ पेक नारायणपुर थाना में प्राथमिकी दर्ज है। अप्रैल से शुरू होगा धनबाद का सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल। नए वर्ष 2023 में स्वास्थ्य के क्षेत्र में धनबाद वासियों को कई बड़ी सुविधाएं मिलेंगी। इनमें बहुप्रतीक्षित मांग सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल मार्च में खुल जाएगा। वहीं शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल को एमबीबीएस की सौ सीटें और पीजी की पढ़ाई की अनुमति मिल सकती है। इसके अलावा सदर अस्पताल में आने वाले तमाम मरीजों के लिए चिकित्सीय सुविधा शुरू होना प्रमुख है। बता दें, अप्रैल में सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल खुल जाएगा। निर्माण कार्य अंतिम चरण में है। S N M M C H campus में सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल का निर्माण 2016 में शुरू हुआ था। लोहरदगा के कैरो थाना में दुष्कर्म के सत्रह मामले दर्ज। लोहरदगा एक आदिवासी बहुल जिला है। यहाँ पर अशिक्षा और जागरूकता की कमी अभी भी हावी है। इसी का फायदा यहाँ पर अपराधी प्रवृत्ति के लोग उठाते हैं। भोली भाली बच्चियों को आसानी से ये अपना शिकार बना लेते हैं। लोहरदगा जिले के कैरो थाना में विगत पाँच वर्षों के आंकड़ों पर गौर करें तो अलग अलग स्थानों पर कुल सत्रह नाबालिगों के साथ दुष्कर्म को लेकर प्राथमिकी दर्ज हुई है। इससे पता चलता है कि मासूम बच्चियां अभी भी यहां सुरक्षित नहीं हैं।
अत्यधिक शराब पीकर गाड़ी चलाते 25 चालक पकड़े। Ranchi में शराब पीकर गाड़ी चलाने पर कार्रवाई हुई है। राजधानी में विभिन्न थाना क्षेत्र से 25 लोग पकड़े गए हैं। उनकी गाड़ियों को जब्त कर कोर्ट भेज दिया गया। Ranchi ट्रैफिक पुलिस के ड्रग एंड ड्राइवर अभियान से काफ़ी सफलता मिली है। बता दें, राजधानी Ranchi में निर्धारित से अधिक मात्रा में शराब पीकर गाड़ी चलाने वाले चालकों को अब महंगा पड़ने लगा है। Ranchi ट्रैफिक पुलिस ऐसे वाहन चालकों पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया। इसके तहत पुलिस की टीम ने निर्धारित से अधिक मात्रा में शराब पीकर गाड़ी चलाने वाले 25 चालकों पर कार्रवाई भी की है। रिम्स में 50 प्रतिशत बढ़ी हृदय रोगियों की संख्या। झारखंड में ठंड बढ़ा है, ऐसे समय में दिल की बीमारी का खतरा काफ़ी रहता है। ठंड के मौसम में रिम्स में हृदय रोगियों की संख्या में इजाफा हुआ है। रिम्स के कार्डियोलॉजी विभाग में करीब पचास फीसदी संख्या बढ़ी है, जिनका इलाज डॉक्टर की देखरेख में किया जा रहा है। ठंड बढ़ते ही दिल के मरीजों को अपना ख्याल रखने की आवश्यकता होती है। रिम्स के हृदय रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अंकुश प्रकाश बताते हैं कि सर्दियों में अमूमन हृदय रोग से ग्रसित मरीजों की संख्या बढ़ जाती है। रिम्स अस्पताल में इस वर्ष दिल से जुड़ी बीमारी के करीब 50 प्रतिशत मरीज बढ़ गए हैं। ठंड का मौसम आते ही हृदय से ग्रसित मरीजों को एहतियात बरतने की जरूरत है ताकि लोग खुद को सुरक्षित रख पाएँ। झारखंड में बीजेपी को परफेक्ट चौदह लोटस की चाह। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह चाईबासा दौरे पर आ रहे हैं। संभावना है कि भाजपा के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह सात जनवरी को चाईबासा आएंगे। अमित शाह के चाईबासा दौरे की खबर से ही राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो गई है। झामुमो कांग्रेस ने कहा, अमित शाह के आ जाने से 2024 लोकसभा चुनाव में भाजपा का खाता नहीं खुलेगा। वहीं भाजपा कह रही है कि विपक्ष घबरा गई है। बता दें, साल 2019 के लोकसभा चुनाव में झारखंड ने नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जोड़ी को निराश नहीं किया था और तब राज्य की चौदह में से बारह लोकसभा सीट झोली में गया था। उस समय राज्य की दो लोकसभा सीटें सिंहभूम और राजमहल में भाजपा क्रमशः कांग्रेस के उम्मीदवार गीता कोड़ा और झारखंड मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवार विजय हांसदा ने चुनाव हार गई थी। कोरोना वायरस टेस्टिंग का काम धीमा। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट के खतरे के बावजूद झारखंड में कोरोना जांच न के बराबर हो रही है। लोग कोरोना की जांच कराने के प्रति उदासीन दिख रहे हैं। हालांकि Ranchi में प्रमुख छह स्थानों पर कोरोना जांच केंद्र खोले गए हैं। झारखंड में भले ही कोरोना वायरस संक्रमण की रफ्तार न के बराबर हो और सरकार थ्री टी यानी टेस्टिंग, ट्रेटिंग और ट्रीटमेंट पर जोर देने की बात कर भविष्य में राज्य में कोरोना संक्रमण को नहीं बढ़ने देने का दावा कर रही हो, लेकिन सच्चाई यह है कि सरकार और स्वास्थ्य विभाग की तमाम कोशिशों और घोषणाओं के बाद भी झारखंड में सैंपल की टेस्टिंग बेहद ही कम हो रही है। नए साल सबके जीवन में खुशियां लाए मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्यवासियों को नए वर्ष की शुभकामनाएं दी है। सीएम ने कहा है कि नया साल सभी के जीवन में खुशियां लाए, सभी स्वस्थ, सुखी व समृद्ध रहे। यह साल हम सभी को राज्य के अमर वीर शहीदों के झारखंड के सपने को साकार करने की शक्ति दे। सभी को नौ वर्ष पर जोहार। मुख्यमंत्री से रविवार को मुलाकात करके मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय के कुलपति पी आर के नायडू, प्रधान सचिव अविनाश कुमार, प्रधान सचिव के के सोन, प्रधान सचिव आराधना पटनायक, और रांची एसएसपी किशोर कौशल ने नए साल की बधाई दी है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.